नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में इंटरनेट मीडिया के बिग बॉस हैं सीएम Hemant. पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा को पछाड़कर Jharkhand की सत्ता पर काबिज हुए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant सोरेन की लोकप्रियता का डंका इंटरनेट पर बज रहा है। कोई नेता इनके मुकाबले में आगे नहीं है। बता दें, ट्विटर पर 17 अप्रैल 2022 तक के रिकॉर्ड के अनुसार सबसे अधिक आठ लाख पंचानवे हज़ार फॉलोअर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के हैं। यह उनकी लोकप्रियता का पैमाना है। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री सह आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता के एक लाख तैंतालीस हज़ार फॉलोअर हैं। वहीं शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के एक लाख बारह हज़ार फॉलोअर हैं। इसके बाद झामुमो विधायक सीता सोरेन का नंबर आता है, उनके करीब अंठानवे हज़ार फॉलोअर हैं, जबकि अन्य मंत्रियों के फॉलोअर विधायक सीता सोरेन से भी कम हैं। ओमिक्रोन एक्सी का बच्चों पर हमला। देश के कई राज्यों में कोरोना की चौथी लहर आने के पुख्ता संकेत मिल रहे हैं। भारत की राजधानी दिल्ली, एनसीआर, नोएडा, गाजियाबाद, गुड़गांव आदि शहरों में बड़ी संख्या में बच्चे कोरोना संक्रमित हो गए हैं। ओमिक्रोन बीए टू और एक्सी वेरिएंट कहर मचा रहा है। ऐसे में बिहार, Jharkhand समेत दूसरे राज्यों में भी अभिभावक अपने बच्चों के कोरोना वायरस संक्रमण से बचाने में जुट गए हैं। इधर दिल्ली में बीते 24 घंटे में बेतहाशा बढ़ रहे कोरोना पॉजिटिव केस के बाद कहा जा रहा है कि देश में कोविड की चौथी लहर आ गई है। यहाँ होम आइसोलेशन के मामले में लगभग 48 प्रतिशत की वृद्धि एक दिन में दर्ज की गई है। सीबीएसई दसवीं बोर्ड परीक्षा। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की टर्म टू परीक्षा 26 अप्रैल से शुरू हो रही है। बारहवीं की परीक्षा 15 जून तक आयोजित की जाएगी, जबकि सीबीएसई दसवीं बोर्ड की टर्म टू परीक्षा 24 मई तक आयोजित की जाएगी। सीबीएसई बोर्ड के अनुसार कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा समाप्त होने के बाद टर्म वन और टर्म टू के स्कोर कार्ड को मिलाकर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। टर्म वन के लिए तीस प्रतिशत और टर्म टू के लिए सत्तर प्रतिशत वेटेज दिए जाने की चर्चा है। जैक बोर्ड आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं परीक्षा जून में। Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के बाद जून में आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा होनी तय है। बावजूद इसके अब तक मॉडल प्रश्न पत्र नहीं बना है। छात्र छात्रा उहापोह में है कि तैयारी कैसे करें। आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा भी ओएमआर सीट और उत्तर पुस्तिकाओं पर होगी। बता दें, एक एक दिन ये परीक्षाएं होंगी। छात्रों को 40-40 अंकों का ओएमआर सीट पर और 40-40 अंकों का लिखित उत्तर देना होगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल इसका शेड्यूल जारी करेगी। आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा के लिए केंद्र बनाए जा सकते हैं। मैट्रिक के परीक्षा केंद्रों पर नौवीं की और इंटरमीडिएट के परीक्षा केंद्रों में ग्यारहवीं की परीक्षा हो सकती।
जीपीएस से लैस ई स्कूटी से चाईबासा में स्वास्थ्य सेवाएँ पहुँचा रहे एएनएम दीदी। स्वास्थ्य सेवाओं को जन जन तक पहुँचाने में राज्य की एएनएम महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चाईबासा पश्चिमी सिंहभूम के सुदूरवर्ती दुर्गम क्षेत्रों में स्थित गाँवों तक स्वास्थ्य सेवाएँ पहुँचाने में ई स्कूटी सहायक बन रहा है। मालूम हो कि चाईबासा के इस भूभाग में पहाड़ों के उतार चढ़ाव के साथ साथ जंगल की पगडंडियों के सहारे गाँव तक पहुँचा जाता है। इस दौरान कम विकसित जिलों को केंद्र सरकार द्वारा आकांक्षी जिले के रूप में मान्यता दिया गया है। जिले में ऐसे कई क्षेत्र हैं जिन्हें कठिन पहाड़ी इलाकों के कारण दुर्गम क्षेत्र माना जाता है। बता दें, वर्तमान में चाईबासा के दूरस्थ 342 स्वास्थ्य उपकेंद्रों में इसी समस्या का समाधान 180 ई स्कूटी के जरिए किया जा रहा है। पंचायत चुनाव को लेकर लोहरदगा एसपी ने नक्सल प्रभावित क्षेत्रों का किया दौरा। पंचायत चुनाव को लेकर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों का दौरा लोहरदगा एसपी ने किया। बता दें, एसपी ने पेसरार थाना अंतर्गत डुग्गू, ओनेगड़ा और कानीटोली स्थित पोलिंग बूथों का भी निरीक्षण किया तथा थाना प्रभारी को पंचायत चुनाव के लिए कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। पलक झपकते ही रेल यात्रियों का सामान गायब करने वाले गिरोह का खुलासा। ट्रेन में यात्रियों का सामान गायब करने वाले आरोपियों को आरपीएफ की टीम ने गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों के पास से चोरी का आभूषण, लैपटॉप समेत अन्य सामान बरामद हुआ है। गिरोह के सदस्य पलक झपकते ही यात्रियों का सामान उड़ाने में माहिर थे। आरपीएफ ने उन्हें सीसीटीवी फुटेज के आधार पर संदिग्ध अवस्था में देखा और शहर के एक होटल में छापेमारी कर पकड़ने में सफलता हासिल की। गिरोह के सदस्य बिहार के सासाराम, Jharkhand के Ranchi और बोकारो के अलावा मध्य प्रदेश के भोपाल समेत अन्य जगहों पर वारदात को अंजाम देते थे। Jharkhand में आयुष्मान योजना बंद करने की चेतावनी। आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत मरीजों का इलाज करने के बाद निजी अस्पतालों का करोड़ों रुपए का बकाया हो गया है। अस्पतालों का कहना है कि लगभग छह माह से इन्हें इलाज के बदले भुगतान नहीं हुआ है। इससे उनके समक्ष इस योजना के तहत इलाज बंद करने के अलावा कोई चारा नहीं है। निजी अस्पतालों की ओर से आईएमए Jharkhand तथा हॉस्पिटल बोर्ड ऑफ इंडिया ने संयुक्त रूप से विज्ञप्ति प्रकाशित कराकर कहा है कि पिछले छह माह से स्वीकृत प्राप्त आवेदनों पर भी चिकित्सा के बाद राशि अस्पतालों को नहीं मिल रही है। खूंटी में निबंधित बेरोजगारों को आज मिलेगा रोजगार। खूंटी जिले के इंटर और स्नातक पास बेरोजगारों को खूंटी नियोजनालय रोजगार का अवसर मुहैया करा रहा है, लेकिन शर्त है कि उक्त शिक्षित बेरोजगार ने नियोजनालय में अपना निबंधन कराया हो। यह जानकारी देते हुए जिला नियोजनालय पदाधिकारी बैजू ने कहा कि Jharkhand बीवरेज कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा शॉप इंचार्ज और शॉप असिस्टेंट के लिए 18 अप्रैल को 10 बजे से साक्षात्कार लिया जाएगा। साक्षात्कार नियोजनालय सह मॉडल कैरियर सेंटर खूंटी में 10 बजे से आयोजित होगी।
पत्थर खदान मामले में सीएम Hemant का कुर्सी खतरे में, देना पड़ सकता है इस्तीफा। Jharkhand में कभी भी कुछ भी हो सकता है, कम से कम ताज़ा सियासी हालात तो यही बता रहे हैं। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन खदान लीज मामले में दोहरे सरकारी लाभ लेने और जनप्रतिनिधित्व कानून का उल्लंघन करने के मामले में चौतरफा घिर गए हैं। चाहे अनचाहे उनकी कुर्सी खतरे में है। Hemant पर अगर दोष साबित हुआ तो उन्हें मुख्यमंत्री पद से भी इस्तीफा देना पड़ सकता है। धन्यवाद।